डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, ये Class 6 का सोशल साइंस बुक है और ये चैप्टर है 1 ज्योग्राफी का। ये चैप्टर है ज्योग्राफी, भूगोल शास्त्र जिसको कहा जाता है। इस चैप्टर का नाम है TheSolarSystem. Solar system का अर्थ होता है सौर परिवार, मतलब सूर्य और उसके 8 जो ग्रह हैं उससे संबंधित यह चैप्टर दिया हुआ है। तो इस विडियो में मैं आप लोगों को जितने भी शॉर्ट्स क्वेश्चन हैं उसको मैं Solve कर दूंगा। तो थोड़ा बहुत हम चैप्टर को देख लेते हैं क्या कुछ दिया हुआ है। तो सबसे फर्स्ट में दिया हुआ है हेवनली बॉडीज। हेवनली बॉडीज मतलब होते हैं आकाशीय पिंड, ग्रह या स्टार्स जो है जो आकाश में हैं, स्थिर हैं या चल रहे हैं, मतलब जो आकाश में है तो उसको हेवनली बॉडी कहा जाता है, आकाशीय पिंड कहा जाता है। यहाँ पे हेवनली बॉडीज और सेलेस्टियल बॉडी, इसका दूसरा भी नाम है सेलेस्टियल बॉडीज। तो इस तरह से इसका नाम दिया गया है। इसमें सन, स्टार्स, प्लानेट, ये सारे चीज़ आते हैं। All celestial body are spread over a vast space. तो ये बहुत बड़ा होता है और बहुत ज़्यादा जगह लेता है। सभी सेलेस्टियल बॉडी बहुत बड़ा स्पेस को घेरते हैं और ये सारे सेलेस्टियल बॉडी आकाशीय पिंड जहाँ पे रहते हैं तो वो कितना बड़ा स्पेस होगा, बहुत बड़ा स्पेस, इमेजिन से भी ज़्यादा बड़ा है और उसको बोला जाता है यूनिवर्स, ब्रह्मांड। इसके अंदर ही सारा कुछ है। तो इसमें सबसे पहले दिया हुआ है स्टार के बारे में दिया हुआ है, जिसको हम लोग स्टार, स्टार मतलब तारा कहते हैं, तारा, सितारा। तो जैसे कि बचपन में हम लोग पढ़े थे टिंकल टिंकल लिटिल स्टार, इस तरह का पोएम बहुत बचपन में पढ़े थे। तो वह स्टार जो है सेलेस्टियल बॉडी ही है, जो आकाशीय पिंड है। और यहाँ पे बतला रहा है कि सन जो है पृथ्वी से 300 गुना ज़्यादा बड़ा होता है और सन जो है एक मिडिल साइज स्टार है। मिडिल साइज मतलब उससे भी ज़्यादा बड़ा स्टार होता है, तो बहुत बड़ा स्टार होता है। साइज यहाँ पे दिया हुआ है साइज के बारे में, तो मीडियम साइज स्टार है सन। सन का डायमीटर पृथ्वी से 109 गुना बड़ा है, मतलब ये सब सोच से बाहर है, इतना ज़्यादा बड़ा है। और सन का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, brightness due to their temperature and size, वो बहुत बड़ा है और बहुत ब्राइटनेस उसमें चमक है, तेज है, जिससे वह जितने भी ग्रह हैं उसको सबको लाइट देता है, सबको ऊर्जा देता है। यहाँ पे बतला रहा है कि तारे क्यों टिमटिमाते हैं। ट्विंकल मतलब टिमटिमाना। टिमटिमाने का रीजन है एटमॉस्फेयर। यहाँ पे कई लेयर है वातावरण का, जिसकी वजह से हमें टिमटिमाने की तरह, और बहुत दूर है वो, इसीलिए टिमटिमाने के जैसा दिखाई देते हैं। इसके बाद यहाँ दिया है कॉन्स्टेलेशन, जिसको नक्षत्र बोला जाता है। और ये जो है एक स्टार्स ग्रुप होता है, स्टार का एक निश्चित ग्रुप होता है और वो हमें लगातार उसी रूप में दिखाई देता है। तो जैसे कि groups which can recognise by shape, उसके शेप के आधार पे हम उसे पहचान सकते हैं, उसको कॉन्स्टेलेशन कहते हैं। ग्रेट बियर हो गया, जिसे सप्तऋषि मंडल कहा जाता है। इसके अलावा और भी है, जिसमें से एक पोल स्टार होता है। तो पोल स्टार जो है वो सबसे ज़्यादा चमकता है, brightest star in the sky, आसमान में सबसे तेज चमकने वाला तारा होता है, जो नॉर्थ डायरेक्शन मतलब उत्तर साइड में दिखाई देता है। उसके बाद Solar System के बारे में यहाँ पे बतलाया हुआ है। Solar System मतलब सौर परिवार।
तो सूर्य और एट प्लानेट जो उसके चक्कर लगाते हैं, इसके अलावा और भी छोटे-छोटे एस्ट्रॉयड है, कॉमेट है, मेट्रोइस है, तो ये सारे जो है इसके चक्कर लगाते हैं। तो ये सारे Solar System के अंदर ही आते हैं। तो यहाँ पे इसको डिफाइन किया गया है Solar System इस तरह से, sun together with the eight planets and all other celestial bodies that are bound by its gravity. तो सारे जो है इसकी ग्रेविटी के वजह से इसके आसपास घूमते रहते हैं, तो सारे जो है Solar System में आते हैं। फर्स्ट में दिया हुआ है सन, क्योंकि सन जो है सबसे इम्पोर्टेंट है। अगर सन नहीं रहेगा तो फिर बाकी कुछ भी नहीं रहेगा, इसीलिए सन के बारे में बतलाया हुआ है। अप्रॉक्सीमेटली मतलब लगभग 109 टाइम इसका डायमीटर पृथ्वी से ज़्यादा बड़ा है। तो इसके अंदर बहुत सारी मतलब पृथ्वी आ जाएगा, लगभग 10,000 पृथ्वी सन के अंदर आ सकता है, इतना बड़ा है। सन का जो ग्रेविटी पावर है उसके वजह से इसके जितने भी प्लानट हैं उसके आसपास चक्कर लगाते रहते हैं और एक फिक्स दूरी जो है उस पर चक्कर लगाते हैं, जिसको ऑर्बिट कहा जाता है। There fixed orbits. तो उसका जो पथ बना हुआ, रास्ता बना हुआ है, वो उतना ही पे वो घूमेगा, इधर उधर जाना नहीं है। उसके बाद प्लैनेट्स के बारे में दिया हुआ है। तो प्लैनेट्स के बारे में दो बातें मायने रखती है कि प्लैनेट्स जो होता है वो अपने ऑर्बिट पे, अपने फिक्स पथ पे वो घूमती रहती है, सन का चक्कर लगाती है और उसका अपना लाइट नहीं होता, अपना हीट नहीं होता, वो सन के लाइट्स को रिफ्लेक्ट करता है, उसी से चमकता है। प्लैनेट सन का रेवोल्यूशन करते हैं, साथ ही साथ वो अपने एक्सिस पे भी स्पिनिंग करते हैं, मतलब दो तरह का मोशन उसके अंदर होता है। और इसके आगे दिया हुआ है, यहाँ पे ऑर्डर में दिखाया हुआ है कि ये प्लैनेट्स जो है सन से किस प्रकार से कितने नंबर पे है। जैसे मरकरी हो गया, वीनस, अर्थ, तो फर्स्ट में ये हो गया, सेकेंड, थर्ड, इस तरह से होता है। तो एट, एट प्लैनेट्स हैं और एट प्लैनेट्स में नेपच्यून जो है एट नंबर में है और मरकरी जो है सबसे स्मॉलेस्ट है और वो सबसे नज़दीक में है, जुपिटर जो है वो सबसे बड़ा है। तो यहाँ पे प्लूटो, जब हम लोग पढ़ाई क्या करते थे तो प्लूटो भी एक ग्रह में आया करता था और हम लोग नाइन प्लैनेट्स पढ़ा करते थे। तो प्लूटो जो है और कुछ भी यहाँ पे दिया हुआ है ड्वार्फ प्लैनेट्स, तो ये सब ड्वार्फ प्लैनेट में अब आने लगा है। प्लूटो हो गया, सेरेस एंड आयरिस, इस तरह के दो तीन नाम दिया हुआ है। तो ड्वार्फ प्लैनेट में ये आता है और इस तरह का क्वेश्चन भी आपको आगे मिलेगा। यहाँ पे अर्थ के बारे में दिया हुआ है यूनिक प्लैनेट। अर्थ जो है यूनिक प्लैनेट कैसे है, क्योंकि यहाँ पे जीवन संभव है, यहाँ पे ही, अ, पेड़ पौधे जीव जंतु यहाँ पे रहते हैं, अदर किसी भी प्लानेट में ये संभव नहीं है, इसीलिए ये एक यूनिक प्लानेट है। आगे देखते हैं अर्थ के बारे में यहाँ विशेष करके बतलाया हुआ है कि अर्थ जो है हमारा घर है और किस प्रकार से इसमें जीवन संभव हो पाया है।
और इसकी जो प्रॉपर्टीज जो है इसके बारे में बताया गया है, distance from the sun, sun से यह कितने दूर में है, तो फेवरेबल डिस्टेंस मतलब इतने ही दूर में है जिससे कि यहाँ जीवन संभव हो सकता है, ना ज़्यादा ठंडा है और ना ज़्यादा गर्म है। परसेंस ऑफ ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन यहाँ पे मौजूद है 21% ऑक्सीजन, जिससे लाइफ संभव हो पाया, जीवन संभव हो पाया है। प्रेजेंस ऑफ द एटमॉस्फेयर, तो यहाँ पे वातावरण चारों ओर से घिरा हुआ है, ढका हुआ है वातावरण से, जिससे कि हार्मफुल अल्ट्रा वायलेट रेज जो है इसके अंदर नहीं आ पाता है और नुकसान हमें नहीं पहुंचा पाता है। और इसमें एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है कि यहाँ पे पानी मौजूद है और भी लिक्विड फॉर्म में, क्योंकि किसी भी अदर जो प्लानट है उसमें किसी में भी वाटर अगर मौजूद है तो आइस फॉर्म में है या गैस फॉर्म में है, लिक्विड फॉर्म में नहीं है। तो यहाँ पे लिक्विड फॉर्म में होने के कारण जो है हमारा प्लानट स्पेस से ब्लू कलर का दिखाई देता है, इसीलिए इसको ब्लू प्लानट भी कहा जाता है। इसके आगे यहाँ पे दिया हुआ है अदर प्लानट के बारे में थोड़ा थोड़ा करके डिटेल किया हुआ है। यहाँ पे सबसे फर्स्ट में मरकरी के बारे में दिया हुआ है, जिसको बुध ग्रह कहा जाता है और ये सबसे ज़्यादा नज़दीक है, तो इसको 88 डेज लगता है एक रिवोल्यूशन कंप्लीट करने में। इसके बाद वीनस के बारे में दिया हुआ है, जिसको शुक्र ग्रह कहा जाता है। शुक्र ग्रह को मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार के रूप में भी जाना जाता है। और क्या दिया हुआ है, मार्स उसके बाद दिया हुआ है, तो मार्स को मंगल ग्रह कहते हैं और मंगल ग्रह को लाल ग्रह भी कहा जाता है, रेड प्लानेट, क्योंकि ये रेड दिखाई देता है इसलिए रेड प्लानेट कहा जाता है। उसके बाद जुपिटर, जुपिटर जो बृहस्पति ग्रह हो गया और सबसे बड़ा ग्रह ये है, 67 मून इसका है और ये इसका टेम्परेचर जो है माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है। इस तरह से इसके बाद सैटर्न दिया हुआ है, जो कि एक ब्यूटीफुल प्लानेट कहा जाता है और इसमें एक रिंग लगा हुआ है, इस तरह से आइसी पार्टिकल्स रिंग है और ये कोल्डर देन जुपिटर, जुपिटर से भी ज़्यादा ठंडा है, इसमें 62 मून्स है। उसके बाद यूरेनस दिया हुआ है, ये इसको खोजा गया था 1781, 1781 ईस्वी में विलियम हर्शल के द्वारा खोजा गया था, नासा का ये वैज्ञानिक है और इसका 27 मून, इसका अपना 27 मून है इस तरह से, और ये बहुत दूर है जिसकी वजह से 84 ईयर्स में एक रिवोल्यूशन को कंप्लीट करता है। और लास्ट में नेपच्यून दिया हुआ है, तो ये भी लगभग यूरेनस के साइज का है और इसको ट्विन जाइंट कहा जाता है, इसमें 13 मून्स है। इसके बाद सैटेलाइट के बारे में दिया हुआ है, सैटेलाइट जिसको उपग्रह कहा जाता है, जैसे कि अर्थ का सैटेलाइट जो है मून है और यहाँ पे एक ही मून है, तो और बड़े-बड़े जितने भी प्लानट हैं उसके ज़्यादा मून है, जैसे जुपिटर में 67 है, सैटर्न में 62 है, अर्थ में तो एक ही है, उसके बाद यूरेनस में 27 है। इस तरह से कई ऐसे ग्रह हैं जिसमें कई सारे मून हैं। हमारे Solar System से बाहर 180 सैटेलाइट मतलब इतने सारे उपग्रह मौजूद हैं, ऐसा खोजा गया है, डिस्कवर्ड मतलब इतने सारे मिले हैं। और आगे देखते हैं, जैसे कि यहाँ पे बतला रहा है कि नेचुरल सैटेलाइट के अलावा मैनमेड सैटेलाइट भी है। तो लोगों ने और अपना हिसाब से अपना सैटेलाइट ऊपर में रखा हुआ है और वो भी जो है प्लानट का रेवोल्यूशन करता है। और ये सारे सैटेलाइट लोगों के अपने काम के लिए उपयोग किया गया है, जैसे कि इंटरनेट वगैरह चलाने के लिए या टीवी का जो होता है कनेक्शन वो चलाने के लिए, रेडियो चलाने के लिए, सब जितने भी टेलीविज़न सिग्नल वगैरह इतना सिग्नल जो होता है वो सारे इस सैटेलाइट के द्वारा काम करता है। इसीलिए मैन मेड सैटेलाइट को ऊपर में भेजा गया है। तो मून के बारे में यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल किया हुआ है। तो मून इतना किलोमीटर फ्रॉम अर्थ, इतना दूर, इतना किलोमीटर दूर बतलाया जाता है और यह जो है पृथ्वी का रेवोल्यूशन करता है, पृथ्वी का चक्कर लगाता है। मून के बारे में कई सारे पहले पुराने ज़माने में लोग कहानियाँ सुनाते थे, बच्चों को कहानियाँ सुनाते थे, लेकिन बाद में जो है 21 जुलाई 1969 को एक व्यक्ति जो है नील आर्मस्ट्रॉन्ग नाम का, वो मून पे चला जाता है। पहला वो व्यक्ति है जो मून पे गया है। उसके बाद हमारे इंडिया से भी राकेश शर्मा नाम का व्यक्ति जो है मून पे गया है। तो मून इस तरह से घूमता है कि कभी जो है मून दिखाई देता है, थोड़ा दिखाई देता है, फिर थोड़ा दिखते दिखते कंप्लीटली आपको गोल दिखाई देगा, फिर कभी-कभी बिल्कुल भी नहीं दिखाई देता है। इस तरह से 14 डेज का इसका रेवोल्यूशन होता है। तो ऐसे समय में जिसमें पूरा दिखाई देता है उसको पूर्णिमा कहा जाता है और जब बिल्कुल भी नहीं दिखाई देता है उसको अमावस्या कहा जाता है हम लोग के हिंदी में। तो उसको इंग्लिश में न्यू मून या अमावस्या एक हो गया, उसके बाद फुल मून या फिर पूर्णिमा, इस तरह से उसका नाम दिया जाता है। इसके अलावा अदर हेवनली बॉडीज एस्ट्रॉइड्स है, एस्ट्रॉइड्स जिसको क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। तो ये मार्स और जुपिटर के बीच में जो है घूमते रहता है। ऐसा माना जाता है कि ये किसी ग्रह का टुकड़ा है। ये सारे जो है विस्फोट होके बने हुए हैं, जैसे सन जब विस्फोट हुआ तो इतने सारे ग्रह बने। तो प्लानेट भी किसी समय विस्फोट हुए होंगे, उसके कुछ टुकड़े जो है छिटक कर इस तरह से प्लानेट्स ये एस्ट्रॉइड्स बन गए हैं। तो लार्जेस्ट एस्ट्रॉइड में सेरेस नाम का एक एस्ट्रॉइड है जो सबसे बड़ा है, तो ये आपको क्वेश्चन में भी दिया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे मेट्रॉइड्स दिया हुआ है, तो इसको कहा जाता है उल्का पिंड। कभी-कभी हम लोग देखते हैं कि तारे गिरते हैं और हम लोग आँख, हम लोग आंखें बंद करके प्रार्थना करने लगते हैं, तो ये तारे नहीं गिरते हैं, ये मेट्रोस जो होता है वही गिरते हैं और उसको उल्का पिंड कहा जाता है। कुछ मेट्रोस गिरने का प्रमाण भी पृथ्वी पर मिला हुआ है, जैसे कि यहाँ पे दिखाया गया है यूएसए में एरिजोना नाम का एक जगह है, वहाँ पे इस तरह से इतना बड़ा जो गड्ढा यहाँ पे दिखाई देता है, तो ऐसा माना जाता है कि यहाँ पे मेट्रॉइड्स जो है यहाँ पे गिरा है। इसके बाद आता है कॉमेट। कॉमेट्स जो है वो एक उसमें पूंछ जैसा दिखाई, लंबा पूंछ जैसा दिखाई देता है, इसीलिए इसको पुच्छल तारा भी कहा जाता है या इसको घूमकेतु, धूमकेतु कहा जाता है, धूमकेतु कहा जाता है। और ये बहुत लंबे समय अंतराल दिखाई देता है। ये जो है लास्ट दिखाई दिया था 1960-86 में, 1986 ईस्वी में दिखाई दिया था। और नेक्स्ट ये दिखाई देगा दो हज़ार बासठ, मतलब आफ्टर 76 ईयर, मतलब इतने सालों बाद ये दिखाई देता है। और एक फेमस कॉमेट जो है जिसका नाम है हेलेज कॉमेट। इस तरह से कॉमेट के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है। और आउटर स्पेस, अब यूनिवर्सल के बारे में यहाँ पे बतलाया हुआ है।
तो ये यूनिवर्स जो है इतना बड़ा है कि हम लोग सोच नहीं सकते इसमें, और इसमें तारों का जो समूह होता है, बहुत सारे तारे एक जगह जब दिखाई देते हैं तो उसको गैलेक्सी कहा जाता है। और जो सौर परिवार है, जो Solar System है, वो जिस गैलेक्सी में है उसका नाम है मिल्की वे, आकाश गंगा जिसको हिंदी में कहा जाता है। तो इसमें इस तरह से पिक्चर दिया हुआ है। तो इसके अंदर कितने सारे सन हैं, कितने सारे स्टार हैं, ये कोई मालूम नहीं है। अब इसका नाम दिया गया है मिल्की वे, और इसमें एक हमारा भी सन है जो कि एरो से दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे कौन सा हमारा सन है वो तो पता भी नहीं चल रहा है, मतलब यूनिवर्स कितना बड़ा है। यहाँ पे ये चैप्टर समाप्त हो चुका है और यहाँ पे चैप्टर से संबंधित कुछ मुख्य चीज़ें दिया हुआ है, जैसे एस्टेरॉइड्स के बारे में, सेलेस्टियल बॉडी, कमेट किसको किस तरह से डिफाइन किया जा सकता है, इस तरह से दिया हुआ है यहाँ पे। तो इसका अगर आप क्वेश्चन आंसर करते हैं तो यहाँ से आपको मदद मिल सकता है। और देखते हैं यहाँ पे सबसे फर्स्ट में दिया हुआ है MCQ, multiple choice question, tick लगाने वाला क्वेश्चन है, तो इसको मैं टिक लगा देता हूँ। The fifth largest planet of TheSolarSystem is, solar system में पांचवा सबसे बड़ा ग्रह, तो मतलब आप नंबर सिस्टम से ना देखें कि कौन सा किसके नज़दीक है, इस तरह से नहीं, वहाँ पे जो दिया हुआ है उस प्रकार से नहीं, लार्जेस्ट मतलब कौन सबसे बड़ा है, जैसे जुपिटर सबसे बड़ा है, उससे फिर छोटा कौन हुआ, फिर उससे छोटा कौन हुआ, तो उस हिसाब से पांचवा नंबर में कौन सा प्लानेट आएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा सी अर्थ। तो यहाँ पे टिक लगा देते हैं, ये हो गया इसका आंसर अर्थ हो जाएगा, ये अर्थ, ये हो गया। उसके बाद the only natural satellite of the earth is, natural satellite earth का कौन सा है, तो मून है, और इसमें एक ही सैटेलाइट है moon. The planet which is known as the morning star और द इवनिंग स्टार इज, तो मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार के नाम से कौन सा प्लानेट जाना जाता है, तो वीनस जो है वो जाना जाता है, शुक्र ग्रह। ये हो गया। नेक्स्ट लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पे दिया हुआ है our solar system consist of dash planets, मतलब हमारे Solar System में कितने प्लैनेट्स हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर एट प्लैनेट्स, इस पर टिक लगा देते हैं, ये हो जाएगा। उसके बाद five number, the planet with rings is, जिस प्लानेट पे रिंग्स है तो वो है सैटर्न, शनि ग्रह, इस पर टिक लगा देते हैं। और यहाँ पे टू नंबर में मार्क ट्रू और फॉल्स, सही या गलत बताने के लिए कह रहा है। All the objects in the sky are called heavenly body, जो भी वस्तु आकाश में है वो सभी आकाशीय पिंड कहलाते हैं, तो ये सही है, तो यहाँ पे इसको ट्रू कर देते हैं, ये ट्रू हो गया। All the celestial body revolve around the sun is a fix path called axis, तो फिक्स पथ को एक्सिस नहीं कहते हैं, ऑर्बिट कहते हैं। इसका मतलब ये फॉल्स है, इसको फॉल्स कर देते हैं, ये हो गया false. The earth is a unique planet in TheSolarSystem where life is possible, तो ये सही है, अर्थ एक यूनिक प्लानट, यूनिक प्लानट है जो जहाँ पे लाइफ संभव है। A group of stars forming a definite pattern is called a galaxy. तो डिफिनिट ग्रुप ऑफ स्टार का पैटर्न जो है उसको कॉन्स्टेलेशन कहा जाता है। तो इसका मतलब है कि ये फॉल्स है, तो इसको फॉल्स कर देते हैं। ये हो गया फॉल्स। फाइव नंबर में small pieces of rock and dust that burn when they enter the earth's atmosphere are called meteoroids. तो ये सही है, ट्रू हो जाएगा। मेट्रोइड्स जब अर्थ का एटमॉस्फेयर में इन करता है तो वो बर्न मतलब जलने लगता है। Question number three, match the columns, यहाँ पे मैच करने के लिए दिया गया है। The first man to land on the moon, पहला व्यक्ति जो मून पे गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर। यहाँ पे मैच कर देते हैं वन नंबर से सी नंबर। यहाँ पे the galaxy to which our solar system belongs, जिस गैलेक्सी से हमारा Solar System संबंधित है मिल्की वे, एक ही तो है, ये है, यहाँ से जाएगा डी नंबर में। और thousands of small bodies that revolve around the sun between the orbit of Mars and Jupiter, तो इसको कहा जाता है एस्टेरॉइड्स। तो ये चला जाएगा थ्री नंबर का ए। यहाँ पे the shape of the earth flatten at the poles and bulging at the equator, तो ये हो जाएगा जियोइड। इसको ई नंबर में ये जाके मैच करेगा यहाँ पे। उसके बाद लास्ट दिया हुआ है the fourteenth day after the new moon when the moon shine brightly. तो न्यू मून, न्यू मून के फोर्टीन डेज बाद मून जब तेज़ी से चमकने लगता है, पूरा गोल दिखाई देता है, तो उसको क्या कहते हैं, पूर्णिमा कहते हैं। यहाँ बी नंबर में दिया हुआ है, तो इसको यहाँ से मैच कर लेते हैं, यहाँ से यहाँ चला जाएगा। इस तरह से आप मैच कर सकते हैं। इसके आगे क्वेश्चन दिया हुआ है, फोर नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन दिया हुआ है और इसके आगे दिया हुआ है लॉन्ग क्वेश्चन दिया हुआ है। तो ये दोनों क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे सॉल्व करेंगे। तो हमारा यह वीडियो आप लोगों के लिए अगर हेल्पफुल है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो हमारे चैनल में पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, इससे जुड़े रहिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अगली वीडियो पे हम लोग चलेंगे। तो आइए हम लोग अगली वीडियो पे चलते हैं।